असली pro phone. दोस्तों iPhone 13 Pro एक बहुत भयंकर अपडेट दिया है इस बार। iPhone 12 Pro जो था यार, उसमें नया डिज़ाइन तो हमें मिल गया था, बट काफ़ी चीज़ों में हम सेक्रीफाइस कर रहे थे। मेरे को मतलब एट the standard उसकी डिस्प्ले भी नहीं लगी थी और बैटरी बैकअप भी काफ़ी डिप्रेसिव था। इस बार दोस्तों सबसे ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट की है आपकी डिस्प्ले के अंदर, कैमरा के अंदर और बैटरी के अंदर। दोस्तों बहुत ज़्यादा मेजर अपडेट आई है ये, मतलब एक बढ़िया फ़ोन तो iPhone ने बना दिया था, तो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत पड़ती रहती है। जैसे iPhone एक्स आया था तो भाई डिज़ाइन बिल्कुल लेटेस्ट था, तो उसके अंदर बैटरी का इशू उसमें भी था और एक फ्रंट का कैमरा था जो बहुत ज़्यादा वीक था। तो इस बार भाई ऐसे ही मतलब जो एक्सेस मॉडल हो गया था बिल्कुल प्रो हो गया था, अच्छा फ़ोन हो गया था वो। तो इस अपडेट के बाद 12 के बाद जो 13 प्रो आया है, इसके अंदर बहुत बारीकी से देखी गई है चीज़ें और बहुत बढ़िया फ़ोन इन्होंने बना दिया है। दोस्तों जो मैं आपको बता रहा था, आपको इसके अंदर थ्री मेजर इंप्रूवमेंट्स मिलेंगी, बहुत भयंकर इंप्रूवमेंट्स, जो कि डिस्प्ले और कैमरा और बैटरी। तो भाई तीनों ही भयंकर अपडेट डाली है इसके अंदर और इन्हीं चीज़ों की डेली वेज के अंदर ज़रूरत होती है। जो डिस्प्ले इसके अंदर दिया आपको थाउजेंड नीट्स की डिस्प्ले है, अंदर बाहर कहीं भी आप चलाइए बहुत मज़े से, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव डिस्प्ले आ गई है। अब ये ना एक काइंड ऑफ स्टैंडर्ड बन गया वन ट्वेंटी हर्ट्ज, जो भाई बिल्कुल बंदे नए हैं जिनको भाई सिर्फ एप्पल ही चलाने को मन करता था और चला रहे थे, तो भाई वो 60 हर्ट्ज से अब 120 हर्ट्ज पे आ गए हैं। तो एप्पल के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। वैसे दूसरे फ़ोन 2-3 साल से दे रहे थे, जैसे मैं एंड्रॉयड चलाता हूँ आजकल, तो फिर जो प्रो मोशन डिस्प्ले होती है, जो मतलब आप हाई रिफ्रेश रेट बोल लो, जो वो डिस्प्ले चलाने के बाद अगर आपने महीना डेढ़ महीना वो वाली डिस्प्ले चला ली तो आप दोबारा 60 हर्ट्ज पे नहीं जा पाओगे। तो अगर आपने 13 प्रो की डिस्प्ले चला ली तो भाई दोबारा 12 प्रो पे भी नहीं जा पाओगे, और पीछे की तो बात दूर की है। तो भाई इतना ज़बरदस्त फील होता है, ऐप्स वगैरह इतनी स्मूथ हो जाती है, ज़्यादा ऐप सपोर्ट नहीं करता है अभी, मतलब अपडेट के बाद आ जाएगा, मतलब चल रहा है भाई नई नई जो जो अपडेट आती रहेंगी सभी सपोर्ट करेंगे आपकी 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले। और काफ़ी ऐपों ने अपना साथ में हिसाब किताब बना लिया है जिनके अंदर हमें देखने को मिल रही है 120 हर्ट्ज़। मैप जैसी ऐप्स वगैरह है जो काफ़ी हैवी हैं ऐप, उनके अंदर आपको 60 हर्ट्ज ही मिलती है, क्योंकि भाई बैटरी वगैरह भी बचानी होती है। ये 10 हर्ट्ज से 120 हर्ट्ज तक चला जाता है। अगर आप जैसे ब्राउजिंग कर रहे हो तो ये 120 हर्ट्ज पे चलेगा, काफ़ी स्मूथ स्क्रॉलिंग आपको मिलेगी। और अगर आप आइडल बैठ के कुछ देख रहे हो तो ये 10 हर्ट्ज तक चला जाता है। तो काइंड ऑफ बैटरी मैनेजमेंट ये करता है एप्पल, इसके अंदर बहुत अच्छा है। और जो इसके अंदर नोच की है वो काफ़ी श्रिंक कर दी है यार, मतलब छोटी कर दी है। फेस आईडी सबको अच्छी लगती है, एप्पल वाले बिना फेस आईडी के नहीं रह सकते, तो ये यहाँ पे एक धब्बा सा आपको हमेशा ही दिखेगा, बट ये काफ़ी सही कर दिया है। ईयर पीस ऊपर डाल दिया तो कैमरे साइड में कर दिए, तो ये लगभग 25 से 30% छोटी कर दी शायद। काफ़ी अच्छा लगता है। 12 प्रो से अगर कंपेयर करोगे तो काफ़ी बड़ा डिफरेंस आपको यहाँ पे मिलता है।
अगर आपको ये फ़ोन भाई धक्के से 60 हर्ट्ज़ का करना है तो सेटिंग्स के अंदर एसेसिबिलिटीज़ के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप इसको सिक्सटी हर्ट्ज़ पे कर लो, या फिर एक डायरेक्ट ऑप्शन आपको मिलता है पावर सेविंग मोड ऑन कर दो। पावर सेविंग मोड ऑन करते ही ये भाई थमसा जाता है, सिक्सटी हर्ट्ज़ पे सीमित हो जाता है। तो काफ़ी मतलब मैंने तो बिल्कुल भी नहीं रखना सिक्सटी हर्ट्ज़ पे, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ बहुत मज़ेदार है। तो दोस्तों ये जो डिस्प्ले है काफ़ी बड़ा अपडेट है। 120 हर्ट्ज़ भाई सोच ही सकते थे एप्पल वाले कस्टमर कि मतलब 120 हर्ट्ज़ क्या होता है भाई, एप्पल वालों को कुछ नहीं पता, बट अब पता है दोस्तों, जो आईपैड के अंदर आया था 120 हर्ट्ज़ वो ही वाला है, बहुत स्मूथ है, अब मज़ा आएगा। दोस्तों तीन कैमरा इसके अंदर डाले हैं, तीनों ही 12 12 मेगापिक्सल के हैं और सेटअप वही है जो iphone 12 के अंदर था, 12 प्रो के अंदर था, जो अपना मेन फोटो वाला कैमरा और एक पोर्ट्रेट वाला कैमरा और एक अल्ट्रा वाइड वाला कैमरा। एक चीज़ ऐड कर दी है इन्होंने, जो अल्ट्रा वाइड का कैमरा है वो भाई डेप्थ वाला कैमरा ही बन गया भाई, बिल्कुल जो पास से जो करते हैं ना फोटोज़ वगैरह, मैक्रो कैमरा जिसे बोलते हैं, वो भी आ गया। बट इस बार भाई आया है, बट वो दो दो मेगापिक्सल वाले मैक्रो कैमरे होते हैं ना, वैसा नहीं है। इस बार 12 मेगापिक्सल का ये आपको मैक्रो कैमरा मिल रहा है, तो बहुत बड़ी अपडेट है ये। कैमरा के अंदर भी लेंस जो थे पिछली बार वाले के हिसाब से आप देखोगे तो बहुत मैसिव, लगभग डबल सा ही हो गया है यार, बहुत बड़े बड़े लेंस है। दोस्तों जो कैमरा डिपार्टमेंट था वो जो सैमसंग की जो एस ट्वेंटी वन वाली सीरीज़ थी या फिर नोट ट्वेंटी अल्ट्रा था, वो काफ़ी आगे निकल गए थे अपने ट्वेल्व प्रो से। तो इस बार बढ़िया कमबैक कर लिया है, काफ़ी फीके लगने लग गए हैं अब दोबारा से वो, तो बढ़िया कमबैक कहेंगे इसको। मतलब जो मेन कैमरा है बहुत भयानक फ़ोटोज़ लेगा, तो मतलब फ़ोटोज़ के अंदर आनंद ही आनंद है। और जो आपको पोर्ट्रेट वाला कैमरा मिलता है, थोड़ा जूम इन थोड़ा सा ज़्यादा महसूस होता है मेरे को, क्योंकि मैं एंड्रॉयड चलाता हूँ ना, उसमें थोड़ा जूम आउट सा दिखता है। इसमें मतलब यार काफ़ी दूर खड़े होते हो ना तो भी बॉडी बॉडी सी आती है बस। तो वैसे तो सही है, मतलब पोर्ट्रेट कैमरा ऐसे ही होते हैं, मतलब थोड़ा क्लोजअप ज़्यादा ही रहता है यार, मतलब चेप रहता है थोड़ा सा। बाकी कैमरा की जो क्वालिटी है अल्टीमेट डेप्थ डाली है, ऑप्टिमाइजेशन भी बहुत करता है, बहुत ज़्यादा। वीडियो के अंदर तो ये था ही प्रो, फोटोज़ के अंदर भी अब प्रो हो गया है। पिछली बार थोड़ा सा डिप्रेसिव था क्योंकि मतलब मज़ा नहीं आया था यार, कंपटीशन बहुत तगड़ा हो गया है यार। और जो अल्ट्रा वाइड है ये थोड़ा सा और मेगापिक्सल इसके अंदर बढ़ा देते, 24 50 60 कर देते तो थोड़ा सा और कलर्स वगैरह और डिटेलिंग अपने को मिल जाती। तीनों ही 12 मेगापिक्सल के हैं, क्लियरिटी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाएगी। और ये अगर आप लेंस को थोड़ा सा अपने आप पास में ले आते हो तो अपने आप ही मैक्रो कैमरा आ जाता है, जो भाई रस्सियों के अंदर की चीज़ें या फिर मछली की आंख में देखना हो आपको, ऐसी ऐसी चीज़ें आप कर सकते हैं इससे। और वो भी 2 मेगापिक्सल नहीं भाई, जैसे और फ़ोन देते हैं, ये भाई 12 मेगापिक्सल में ही अपने को मिल रहा है, तो काफ़ी सही है। अपडेट बहुत प्रो है, फ़ोटो के मामले में बहुत ज़बरदस्त है।
दोस्तों, वीडियो के अंदर आपको इसके अंदर सिनेमैटिक मोड मिल गया है। भाई ब्लर कर देता है अगले पिछले बंदे को, जैसे डीएसएलआर करते हैं तो वो काफ़ी बढ़िया चीज़ लगती है। और एक प्रो रेज का भी फीचर आ रहा है, आप लगे रहिए, फ़ोन को चलाते रहिए, अपडेट में आपको मिल जाएगा। तो ऐसे थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, बट कहीं नहीं जा रहा, आ जाएगा। और दोस्तों, सबसे बढ़िया बात ध्यान रखने वाली ये है, अगर आप इसको वन ट्वेंटी एट जी बी के ऑप्शन के अंदर ले रहे हैं तो भाई बहुत बड़ी फ़ोटोज़ खींचता है, तीस पैंतीस एम बी तक की ले लेता है। और अगर आप वीडियो शूट कर रहे हैं फोर के सिक्सटी फ्रेम तक की, तो भाई दो मिनट की वीडियो एक जी बी की बन जाती है। तो आप अगर एक दिन भी वीडियो बनाएंगे लगातार तो भाई ये पूरा भर जाएगा। अगर आप इंस्टाग्राम पे रील्स बनाते हैं तो भाई इससे बढ़िया रील्स आपको कोई नहीं बना के देगा। अगर आपको यूट्यूब का कंटेंट बनाना है या फिर आपको व्लॉगिंग करनी है या फिर आपको इंस्टाग्राम पे रील्स डालने का चस्का चढ़ा हुआ है, तो भाई इससे बढ़िया ये काम कोई दूसरा फ़ोन नहीं कर सकता। तो इस बात के लिए बहुत बढ़िया है, बट जीबी का जरूर ध्यान रखना। 256 अगर आप स्पेसिफिक कैमरा के लिए जा रहे हो तो दो सौ छप्पन जरूर ले लेना, एक सौ अट्ठाईस में आपका काम नहीं चलने वाला। दोस्तों, बैटरी के अंदर बहुत ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट हुआ है, आपको तीन हज़ार एम ए एच की बैटरी दे दी है। और भाई ये पिछले वाला फ़ोन तो शाम तक मंदा पड़ जाता था, पावर सेविंग लगाना पड़ेगा भाई, और जुगाड़ करने पड़ेंगे, कम चलाना पड़ेगा। ये भाई मरेगा नहीं शाम तक अगर आपने चार्ज कर दिया इसको तो भाई पूरा लड़ता है, छः घंटे सात घंटे तक का स्क्रीन ऑन टाइम दे देता है, जो कि भाई एंड लेवल आप इसे बोल सकते हैं। अगर आप प्रो मैक्स के अंदर जाते हैं 13 प्रो मैक्स में, तो भाई आप पाँच घंटे स्क्रीन ऑन टाइम ले चुके होगे और आपके पास लगभग पचास परसेंट की बैटरी और रह जाएगी। लगभग दो दिन तक का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा लाइट यूजेज या मॉडरेट यूजेज में, तो बहुत ज़बरदस्त है। बैटरी के अंदर तो भाई पिछले वाले से बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट की है, तो वेट भी बढ़ गया है। ये प्रो का भाई 204 ग्राम के आसपास वेट हो गया है और वो दूसरे वाला भी 270 के आसपास पहुंच गया है, तो वेट के अंदर भी काफ़ी इंप्रूवमेंट हो गया है। और डिज़ाइन वैसे भी बहुत ज़्यादा, मतलब जो कैमरा वाला साइड है ना वो थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा दिखने लग गया है भाई। थ्री लेयर कैमरा का हो गया है भाई, एक तो ग्लास उठा हुआ है, ऊपर से फ्रेम उठा हुआ है, ऊपर से कैमरा का लेंस भी ऊपर उठा हुआ है, तो काफ़ी बड़ा, मतलब काफ़ी ह्यूज लगता है देखने के अंदर कैमरा। मतलब आप हाथ में भी यूज़ कर रहे हो तो इसको कैमराज में अलग ही फील आती है। अगर केस वगैरह डाल लोगे तो थोड़ा सिमेट्रिक सा हो जाएगा। चार्जिंग स्पीड थोड़ी आपको स्लो देखने को मिलती है यार। आजकल 50 वोट तक के बंदे मिले हुए हैं, फ़ोन एंड्रॉयड फ़ोन दे रहे हैं, मतलब लगाते ही तुरंत बिजली से भर गया फ़ोन। ऐसी ऐसी चीज़ें यार मतलब काफ़ी डिप्रेसिव लगती है। अगर मैं इसको चार्जिंग लगाने बैठता हूँ बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ता है, बहुत स्लो फील होता है एज़ कंपेयर टू एंड्रॉयड। इसमें भी एप्पल को टेक अप करना चाहिए, थोड़ा सा पीछे पीछे भाग रहा है, मतलब आगे निकलना चाहिए। ऐसा कोई टेक लेके आए भाई जो बैटरी को भी फुल तेज़ी से चार्ज कर दे, तो उसमें भी काफ़ी मज़ा आएगा हमें।
काफ़ी बढ़िया रहेगा। बट अगर आप इसे बढ़िया फुल चार्ज कर लेते हैं अठारह वोट के हिसाब से अलग से चार्जर बाय करके, तो आपको बढ़िया बैटरी बैकअप इसके अंदर मिल जाएगा। एक आध ये कमियां छोड़ ही देते हैं। एक ये टाइप सी पोर्ट अगर दे दें तो भी बहुत मज़ा आ जाएगा यार, काफ़ी कन्वीनियंट रहता है, लेके नहीं घूमनी पड़ती अलग से। जैसे मैं अगर एंड्रॉयड यूज़ कर रहा हूँ तो उसी के चार्जर को इसी के अंदर यूज़ कर लूँ, और मतलब काफ़ी ईयरफोन्स के भी ऑप्शन काफ़ी बढ़ जाते हैं, बढ़िया बढ़िया हेडफोन्स वगैरह। मतलब ध्यान रखना चाहिए यार, थोड़ा थोड़ा अच्छा लगता है ये, इतना मतलब इतना पैसा दे दिया है हमने, तो थोड़ा सा इन चीज़ों पे भी फोकस हो जाना चाहिए। बाकी दोस्तों अगर आपको 12 प्रो से इसको कंपेयर करना है तो आप नहीं कर सकते। आप डिज़ाइन के अंदर कर सकते हैं, आप डिस्प्ले के अंदर नहीं कर सकते, आप कैमरा के अंदर नहीं कर सकते, आप बैटरी के अंदर नहीं कर सकते। अगर आपकी इन तीनों में से कोई प्रायोरिटी है तो आपको 13 प्रो लेना बनता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, आपसे जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के अंदर। जय हिंद।
They'll be calling me royalty.